नमस्कार किसान भाइयों, The Krishi Chaupal में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आइए जानते हैं आने वाले दिनों में क्या है सरसों का भविष्य।
अगले सप्ताह सरसों की बढ़ती बाजार मांग को देखते हुए सरसों के भाव में जबरदस्त तेजी आने की उम्मीद देखी जा रही है। अगले सात से दस दिनों में सरसों की बाजार मांग ज़्यादा रहने वाली है, जिसके कारण सरसों के भाव दस हजार के आसपास कारोबार कर सकते हैं। सरसों के भाव में कब और कितनी तेजी आने की है संभावना, इसके बारे में आपको बताएंगे पूरी जानकारी इस वीडियो में। इसलिए वीडियो को अंत तक पूरा देखें और वीडियो को लाइक और शेयर करके हमारा मनोबल जरूर बढ़ाएं। आपकी मंडी में अगले सप्ताह सरसों का भाव कितना बढ़ सकता है, इसकी सटीक जानकारी के लिए आप अपनी मंडी का नाम हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि आप पहली बार हमारा वीडियो देख रहे हैं तो लाल रंग का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास के घंटी के निशान को भी दबा लें। किसान भाइयों, अगले सप्ताह सरसों की बाजार मांग में सबसे ज़्यादा तेजी रहने की संभावना देखी जा रही है और इस दौरान सरसों के बाजार में बड़ी तेजी की उम्मीद बन रही है, क्योंकि सरसों की मांग तेल मिलों को सबसे ज़्यादा रहने वाली है, जिसके कारण तेल मिल व्यापारी सरसों की ज़्यादा से ज़्यादा खरीद करके इसका स्टॉक करने की कोशिश करेंगे। और जिस हिसाब से घरेलू बाजार में सरसों के तेल की भारी मांग है, उसे देखते हुए अगले सात से दस दिन में सरसों की खरीद के लिए बाजार में बड़ी प्रतिस्पर्धा देखने को मिल सकती है और इसका दबाव सरसों के बाजार पर देखने को मिल सकता है। बाजार जानकारों का मानना है कि अगले सप्ताह सरसों के तेल की बढ़ती बाजार मांग का असर सरसों पर देखने को मिलेगा और उम्मीद लगाई जा रही है कि इसके चलते सरसों का बाजार दस हजार के आसपास कारोबार कर सकता है। वहीं बाजार इस बात पर भी निर्भर करता है कि सरसों की बाजार में आवक कितनी हो पाती है, क्योंकि यदि बाजार मांग से ज़्यादा आवक होती है तो बाजार सामान्य रहने की संभावना है और यदि बाजार मांग से कम आवक होती है तो निश्चित तौर पर सरसों के बाजार में बड़ी तेजी देखने को मिल सकती है। आने वाले दिनों में सरसों के बाजार से जुड़ा ताज़ा अपडेट भी हम आपको समय-समय पर देते रहने की कोशिश करते रहेंगे, इसलिए देखते रहें The Krishi Chaupal. जय हिंद, जय किसान।